हेलो स्टुनेंट मैं डॉक्त भरत कुमार और आप लोग पढ़ रहे हैं प्रेटिकल जोगर्फी प्रेटिकल जोगर्फी में हमारा टॉपिक चल रहा है मैं प्रोजेक्शन और मैं प्रोजेक्शन में हम लोग पढ़ रहे हैं जैनितल प्रोजेक्शन यानि की खमत प्रचेप खमत प्रचेप में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं तर्बिम्बिय धुर्विय खमत प्रचेप यानि की stereographic polar genital projection तो तर्बिम्बिय धुर्विय खमत प्रचेप बनाने से पहले हम पहले कोशन पढ़ लेते हैं कोशन दिया गया है एक अनपात 25 करोड मापनी पर उत्री गुलार्द के लिए एक तर्विम धुरुविय खमत प्रच्छेप की रचना कीजिए और प्रच्छेप में अंतराल 15 डिगरी रखिए तो हमें एक प्रोजेक्शन बनाना है और प्रोजेक्शन में हमें 15 डिगरी का अंतरा रखना है और ये जो प्रच्छेप होगा वो उत्री गुलार्द का धुरुविय खमत प्रच्छेप होगा रचना विदी के अनुशार यहाँ पे रचना विदी के अनुशार सबस्पेल हमें निकालना पड़ेगा गोले का अर्द्व्यास तो यहाँ लेखना पड़ेगा आपको गोले का अर्द्व्यास वराबर अब आप लोग जानते होंगे कि गोले का जब अर्द्व्यास निकालते हैं तो हम लोग फॉर्मूला यह जो सुत्र लगाते हैं वो होता है प्रत्वी का वास्त्विक अर्द्व्यास मट्टे दी गई प्रद्शक विन का हर तो गोले का जो हम अर्द्व्यास निकालेंगे तो गोले का अर्द्व्यास वराबर तो यहां लिख लेता हूँ आर वराबर प्रत्वी का वास्त्विक अर्द्व्यास तो जब हम लोग इसको सेंट्रिमेटर में निकालते हैं तो प्रत्वी का वास्त्रवर ग्यास होता है, वो होता है, 63 करोड, 50 लाख, और अगर हम लोग इसको इंचों में निकाल रहे हैं, तो वो होता है 25 करोड इंच, तो हम इसको सेंटिमेटर में सॉल्व कर रहे हैं, तो मैं लिखना होगा, प्रत्वी का वास्त्रवर ग्यास कितना हैं तो 63 करोड पचास लाख बट्टे अब दी गई जो प्रतिसक विन्द का हर है तो आप यह कोशन में देखो यह दी गई विन्द होती है यह अंस होता है एक और यह हर होता है तो हर दिया गया है 25 करोड तो हम यहां पर नीचे 25 करोड इसके लिख लेते हैं जब आप इसको यहां से सौल करेंगे तो इसमें भाग देने पर इसका जो आंसर आएगा वो आएगा 2.54 सेंटीमीटर यानि कि गोले का जो अर्दव्यास है वो निकल के आएगा 2.54 सेंटीमीटर तो अभी हमने प्रचना विदी के अंसार या कोशन के अकोडिंग जो इसका आर निकाला है या गोले का अर्दव्यास निकाला है वो 2.54 सेंटीमीटर आया है अब हम यहां पर प्रोजेक्शन को बनाते हैं अभी हमने जब इसको सौल किया था तो गोले का जो अर्दव्यास आया है वो आया है 2.54 सेंटीमीटर तो अब हम क्या करेंगे कि प्रकाल और पैंसिल की सायता से इसकेल में 2.54 cm की दूरी को लेंगे तो इसके लिए आप क्या करेंगे कि 0.5 cm तो सीधे सीधे लेंगे 1 cm में छोटे-छोटे 10 कॉलम होते हैं जिसको मिली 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 कहते हैं तो 0.5 cm तो आप डार दूरी लेंगे और 2.5 और 6 mm के बीच में आप थोड़ी से दूरी बढ़ाएंगे और 2.54 की दूरी को अपनी प्रकार में लेंगे फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहां पर एक ब्रत बना लेते हैं तो जैसे हमने यहां पर एक ब्रत बना लिया अब इसमें आप क्या करेंगे कि जहां पर आपकी प्रकार की नौब है जैसे यह सेंटर पॉंट है यहां से इस गोले को आप चार भागों में बांट लीजिए जैसे हमने इसको यहां पर चार भागों में इसको हमने क्या किया बांट दिया इसके बाद में आपको करना यह है कि यहां पीछे का जो इस भाग को आप लोग क्या करें इसको अठा दें उसके बाद में हमारे पास यहां पर यह आदा ब्रत बचेगा यहां पर हम लोग क्या करते हैं यहां पर आप O यहां लिख दें यहां हम लोग A लिख लेते हैं और यह खरहा हम लिए लेते हैं Mבा अब को करना यह होगा कि ओ और एक समाननतर आप को ऊपर बढ़ाए और सीन एक बनानाब की दूरी खीचें तो हम क्या करेंगे ओर एक समानेटर इसकल ऊपर लाएंगे और एन से एक बिना नाप की सीधी रेखा कीशते हैंगे अब वो कोशन में कह रहा है आप देखिए कोशन में कह रहा है कि प्रचे 15 15 डिगरी रखिए आपको करना यह होगा कि यहां पर चांदी की साइथा से यहां 15 15 डिगरी के आपको कॉंट डालने होंगे तो जैसे आप लोग जानते होंगे कि इसको हम लोग 15 15 डिगरी कॉड़ों में इसको क्या कर लेते हैं हम लोग इसको बांट लेते हैं तो पहले यह हो गया 15 है 30 45 60 75 और यह 90 तो अब हमने क्या यहां निशान लगा ले हैं आप देख रहे होंगे यह 15 डिगरी का कॉंट यह 30 45 60 75 और नब यह अब आपको करना यह होगा कि यहां से आपको यहां से और यहां पे नीशे यह जो भाग है जैसे हम इसको S माल लेते हैं और यहां S इस वाले center point को touch करते हुए और उपर से यहां इन corner को touch करते हुए यहां रेखा खीचेंगे तो S पे skip रखें और यहां पे जैसे आप इसको ऐसे जब खीचेंगे तो यह भाग इसको ऐसे S यानि कि यहां से हम लोग इसका क्या S लगते हैं से हम प्रकाश डाल रहे हैं यहां S से S से इसको ऐसे रखेंगे तो यहां पे इस वाले corner को ऐसे ही आप इसको skill को रखेंगे तो यहां पे सभी corner को हम यहां पे S को और इन corner को touch करते हुए यहां बना लेते हैं इस प्रकाश हम इसको बना देते हैं यहां number कर लेते हैं हम लोग जैसे यह A है यहां पर हम इसको B C D E F माल देते हैं और इनी को हम यहां पे यहां name देते हैं A B C D E F यह अभी जो आप देख रहे होंगे यह अभी हमारा A बनके तयार हुआ है और इसी A से हमें यहां पे क्या है कि main जो projection है वो के जो कि हमें तयार करना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर हम लोग N और A की दूरी को आपको क्या करना है कि प्रकार में लें और यहां आप एक काम यह भी कर सकते हैं कि यहां से यहां पर आप लोग बिना ना आपकी एक रेका घीच लीजिए और ऐसे हम लोग चाहें तो एक रेखा और इसके यहाँ पार्ट में खीच सकते हैं अभी हमने क्या किया कि दो रेखाँ खीच लिए इन दोनों रेखाओं को हम लोग क्या करेंगे कि जैसे सबसे पहले एन और एक दूरी प्रकाय ब्रकाल को यहाँ पे प्रकायको यहाँ अमने लगाएं और एक ब्रत बना दिया ऐसे हम क्या करेंगे N और B की दूरी लेंगे और एक दूसरा ब्रत बनाएंगे ऐसे हम क्या करेंगे N और C की दूरी लेंगे N और D की दूरी लेंगे N-E की दूरी लेंगे और N-F की दूरी लेंगे इस प्रकार से आप अच्छा रेखाओं को तयार कर लेंगे फिर हम लोग क्या करते हैं कि यहां पर जो बाहर जो एक्षा रेखा है होती है। को हम लोग क्या करते हैं अभी अठा देते हैं सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे यहां पर कि यह अच्छांस रेखा या भी आपकी क्या हुई है बनकर के तैयार हो गई हैं अब हम देशांतर रेखां को बनाएंगे तो जैसा कि आप जानते होंगे कि टोटल 360 देशांतर होतے हैं और वो कह रहा है कि पंदध़ 50 डिगरी का करके हमें क्या करना है अंतर रखना है इसके लिए ये जो deficiency टोटल है वो 24 रेखा हैं आपको बनानी होगी देशांतर अब 24 रेखा बनानी के लिए आप क्या करेंगे तो आप क्या करेंगे कि चांदे को यहां रख लीजिए और इन सम में 15-15 डिगरी के अंतराल पे हम लोग क्या करते हैं कि कौन बना लेते हैं तो जैसे यहां पे 15, 30, 45, 60, 75, 90 ऐसे नीचे भी हम लोग लेंगे 15, 30, 45, 60, 75, 90 इसे यहां पे आप 15, 30, 45, 60, 75, 90 यह देखाय बनके तयार हो गई हैं अब इन्हें हम लोग क्या करेंगे रेखाओं को यहां पे किस एन से मिला देंगे इसकिल की साइथा से हम इसको क्या करते हैं रेखाओं को सही ढंक सिन को मिला देते हैं जब आप इसको इसकिल से मिलाएंगे तो यह रेखाएं काफी सही और सड़ीक आएंगी अब हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर आप देखेंगे यह इस्ट है तो यह इस्ट लिखते हैं यह होता है बैस्ट है बैस्ट लिखते हैं अब हम लोग इनके क्या करते हैं कि नम्बरिंग कर लेते हैं यहां जीरो यहाँ पे 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120, 135, 150, 165, 180, 180, 105, 120, 130, 155, इस प्रकास से यह अभी हम लोगों की देशा अंतार देखें हम नहीं, अच्छा अंतार हम लोग क्या करेंगे, कि यहाँ पे आप देखेंगे, नीचे वाला है वो 0, 15, 30, 45, 60, 75, और अंदर का जो पार्ट है, वो जो सेंटर पॉइंट है, वो N यानि की नौर्थ पोल है, या 90 डिग्री अच्छा अंस रेखा को वो प्रदिस्ट करता है, तो हम लोग चाहें, तो यह जो हमने भी नंबरिंग कीती है, इसके लिए हम यहाँ A, B, C, D, E, F, यह हमारा N जो पोइंट है, वो हमारा यहाँ सेंटर में आ जाता है, तो इस पकास से आप देख रहे होंगे, कि यह हमारा मंदर के तयार हो गया, तर्विम्बिय धुर्विय खमद प्रच्छेप, अब यह जो तर्विम्बिय धुर्विय खमद प्रच्छेप है, यह उत्री धुर्व के लिए यह बनाया गया है, जैसा कि आप कोश्चन में देख रहे होंगे, कि उत्तरी गुलाद के लिए एक तिर्विम्भिय धुर्विय खमत प्रच्छेप की रचना कीजिए और यह जो प्रच्छेप है यह अच्छांस रेखाओं के लिए सही और सडिक रहता है क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे कि यहां पर जो अच्छांस रेखाओं होती हैं वो की यहां तिर्विम्भिय धुर्विय खमत प्रच्छेप तो कल हमें एक नया प्रच्छेप पढ़ेंगे ठेंकियो